ये अव्यक्त इशारे नवंबर 2023। बी विदेही स्थिति का अनुभव करो। नंबर दो, जैसे विदेही बाप दादा को देह का आधार लेना पड़ता है, बच्चों को विदेही बनाने के लिए ऐसे आप सभी जीवन में रहते, देह में रहते विदेही आत्मा स्थिति में स्थित हो, इस देह द्वारा करण करावनहार बन करके कर्म कराओ। यह देह करणहार है, आप देही करावनहार हो। इसी स्थिति को विदेही स्थिति कहते हैं। इसी को ही फॉलो फादर कहा जाता है। बाप को पालन करने की स्थिति है सदा अशरीरी भव, विदेही भव, निराकारी भव।